Redmi Note 10 Pro। हाँ गाइज, आप लोग को पता है यहाँ पे redmi की तरफ से redmi note 10 pro बहुत लीक्स में चल रहा है और ये फ़ोन बहुत जल्द इंडिया के अंदर लॉन्च भी होने वाला है। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इसी स्मार्टफोन के बारे में, कब आ रहा है और किस स्पेसिफिकेशन के साथ आ रहा है और क्या प्राइस के साथ आने वाला है। तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा, जल्दी वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अभी तक आपने नहीं किया है। आज का वीडियो यहाँ पे redmi का जो note 10 pro होने वाला है, देखिए आप लोगों को पता है ये जो सीरीज़ होती है redmi की तरफ से, ये एक बहुत अच्छी सीरीज़ सीरीज़ होती है। और जब से नोट 4 आया है, नोट 4 के बाद से जो इसका लाइक वो चला है वो बहुत ज़्यादा सही है। ये जो सीरीज़ है ना, ये redmi की बहुत ज़्यादा सही चलती है और बहुत ज़्यादा चलती है, तो ये फ़ोन भी जो है वो बहुत बढ़िया होने वाला है। चलिए सबसे पहले बात करते हैं स्पेसिफिकेशन, देन हम बाद में बात करेंगे प्राइस एंड लॉन्च डेट के बारे में। सबसे पहले मैं बात करता हूँ बिल्ड और डिज़ाइन के बारे में। तो अगर इस बार जो बिल्ड और डिज़ाइन होगा वो कुछ हमें नया देखने मिलने वाला है। लाइक इस बार हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि हमें कुछ नया डिज़ाइन देखने मिले और मिलना भी चाहिए गाइस, क्योंकि अब हम प्लास्टिक बिल्ड से थोड़ा बोर हो गए हैं। अब मुझे लगता है ग्लास बॉडी यहाँ पे जो है वो redmi को जो है वो देना चाहिए, बट हो सकता है शायद ना भी हो, बट हाँ इस बार बिल्ड क्वालिटी आपको अच्छी देखने मिल जाएगी। डिस्प्ले में बात कर लूँ तो यहाँ पे 6.5 इंच का यहाँ पे आपको फुल एच डी प्लस डिस्प्ले मिलेगा, जो एक एमोलेड डिस्प्ले होगा। यहाँ पे आपको सेंटर पंच होल दी जाएगी। तो ओवरऑल डिस्प्ले आप देखते हैं तो बहुत अच्छा है। एक्सपेक्ट देखिए मैं लीक्स में यही था, बट एक्सपेक्ट मैं कर, एक्सपेक्ट मैं कर रहा हूँ कि यहाँ पे हमें जो रिफ्रेशिंग रेट हो वो थोड़ा बढ़े, लाइक नाइन नाइन्टी रिफ्रेशिंग रेट हो या तो वन ट्वेंटी तक भी जाए, ये मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ। मगर जो लीक्स है वो है कि एमोलेड पैनल होगा और नॉर्मल रिफ्रेशिंग रेट सिक्सटी का होगा। लेट्स सी, बट एक्सपेक्ट कर सकते हैं हम। आ, बात करते हैं यहाँ पे प्रोसेसर के बारे में। तो गाइस प्रोसेसर अभी बहुत ही एक मेन होता है एक फ़ोन के लिए। तो यहाँ पे हमें जो है वो लीक्स के मुताबिक बोला जा रहा है स्नैपड्रैगन का सेवन फिफ्टी जी यूज़ किया जाएगा, जो बहुत पावरफुल चिपसेट है और एक फाइव जी चिपसेट है। सबसे बड़ी बात तो ये है और बहुत अच्छी बात है कि यहाँ पे आपको स्नैपड्रैगन का सेवन फिफ्टी जी मिल रहा है। तो अगर ये चिपसेट इस फ़ोन के साथ आता है और जिस प्राइस में ये रेंज होता है तो आई थिंक डेफिनेटली ये जो फ़ोन है ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा होगा परफॉर्मेंस के मामले में। ये बात कर लेते हैं हम ऐसे फ़ोन के कैमरास के बारे में। तो यार यहाँ पे 108 मेगापिक्सल का हमें रियर कैमरा मिलने वाला है, प्राइमरी लेंस। और मैं मुझे नहीं लगता नो डाउट कि यहाँ पे सोनी का लेंस दिया जाएगा, मुझे लगता है कि सैमसंग का लेंस दिया जाएगा, बट मिल रहा है आई थिंक बहुत ही बढ़िया बात है। उसके बाद ultra wide depth sensor and micro lens भी मिल जाएगा। बोला जा रहा है कि कहीं कहीं लीक सारे कि पाँच कैमरा मिलने वाले हैं, तो भाई ये भी बहुत ही बढ़िया बात है। अंडर ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ आपको यहाँ पे पाँच कैमरा मिल रहा है, एक सौ आठ मेगा पिक्सल कैमरा मिल रहा है। तो ओवरऑल आप देखते हैं इस प्राइस में इतना कुछ मिलना बहुत ही ज़्यादा अच्छा यहाँ पे xiaomi हमारे कर रहा है। आगे मैं बात कर लूँ तो गाइज़ यहाँ पे सेल्फी कैमरा के बारे में, तो सेल्फी में यहाँ पे थर्टी टू मेगा पिक्सल की आपको सेल्फी मिलेगी सेंटर पंच होल के साथ। तो आप लोग कह सकते हैं ओवरऑल सेल्फी कैमरा वाइज ये फ़ोन बहुत ज़्यादा अच्छा है। आगे बैटरी अगर बात करी जाए तो यहाँ पे आपको पाँच हज़ार एम एच की बैटरी मिलने वाली है और टाइप सी भी मिल जाएगा। और यहाँ पे हमें फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट जो है वो मैं एक्सपेक्ट करता हूँ कि देखिए थर्टी थ्री वोट लीक्स के मुताबिक है, बट मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ इसकी अराउंड ये जाए सिक्सटी फिफ्टी तो जाए, बिकॉज यार रियलमी जैसा ब्रांड जो है वो सिक्सटी फाइव वोट दे रहा है। अभी एट प्रो जो आएगा उसमें आपको सिक्सटी फाइव वोट मिलेगा लीक से मुताबिक। तो यार मुझे लगता है यहाँ पे जो है redmi को भी उसके ऊपर थोड़ा जाना चाहिए। थर्टी थ्री वोट भी अब देखा जाए अब थोड़ा लाइक अब थोड़ा नहीं इतना भी अच्छा नहीं, मतलब इतना भी बुरा नहीं है मगर ठीक है, बट दूसरे ब्रांड भी हैं मार्केट में, तो थर्टी थ्री वोट भी सही रहेगा। यू अगर बात करते हैं एंड्रॉइड टेन आउट ऑफ the box होगा जब तक इलेवन आ जाए, एंड ये होगा मी यू आई के साथ रन करेगा। एंड ये है पूरा गाइज redmi का note 10 pro जो हमें देखने मिलने वाला है। बता दूं हाँ गाइज अगले महीने, हाँ गाइज अगले महीने आपको बहुत ये फ़ोन जो है वो देखने मिल जाएगा। अब मुझे कमेंट बताइए कि आप लोग क्या इस फ़ोन का इंतज़ार कर रहे हो कि नहीं। वैसे पर्सनली मैं तो नहीं कर रहा हूँ, बट लेट्स सी देखना, ये ज़रूर मैं देखना चाहता हूँ कि फ़ोन कैसा आएगा, किस प्राइस में आएगा, क्या स्पेसिफिकेशन होगा। ये बहुत इंतज़ार किया है तो अब जल्द से जल्द ये फ़ोन आ जाए ये मुझे लगता है। आप लोग मुझे कमेंट बताओ कि आप लोगों को इस बारे में क्या लगता है। और ये जो फ़ोन होने वाले बहुत चलेगा अगर ये अच्छा स्पेसिफिकेशन के साथ आता है। प्राइस और लॉन्च डेट के बारे में फाइनली बात कर लूँ तो इस फ़ोन का प्राइस अंडर ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ होगा, और अंडर ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ में जो हम प्राइस हमने जो स्पेसिफिकेशन आपको बताई हैं ये होती हैं, तो डेफिनेटली ये फ़ोन जो है वो ना भाई मार्केट में बहुत ही आगे जाने, मतलब मार्केट के ऊपर होगा ये फ़ोन, मतलब मार्केट में टॉप में आएगा। बट अब लेट्स सी क्या ये स्पेसिफिकेशन होती है कि नहीं। प्राइस मैंने बता दिया, लॉन्च डेट मैंने इस बताया कि आपको अगले महीने तक मिल जाएगा। तो बस गाइस इस फ़ोन बस इतना ही। आप लोग मुझे कमेंट बताओ कि क्या आप लोगों को लगता है इस फ़ोन के रिगार्डिंग। मेरे थॉट्स इस फ़ोन के लिए बहुत क्लियर हैं, मैं इस फ़ोन से एक्सपेक्ट कर रहा हूँ क्योंकि ये सीरीज़ हमेशा हमेशा हमें खुशी करती है, डिसपॉइंट ज़्यादा नहीं करती है, तो दैट्स वाई मुझे लगता है कि हम एक्सपेक्ट करें। और आप लोग मुझे कमेंट बताओ कि आप लोगों को क्या लगता है। अगर आप लोग वीडियो पसंद आई है तो आप लोग वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, और अभी तक और नई नई वीडियो जो नहीं देखी आपने वो जाके ज़रूर से देखें। बहुत इंटरेस्टिंग वीडियोज़ हमारे चैनल पर अभी अभी नई नई आ रही हैं, तो उसमें भी सपोर्ट करिए और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए, बिकॉज हमने यहाँ पे देख रहे हैं कुछ दिनों से अच्छे सब्सक्राइबर हमारे गेन हो रहे हैं, तो मैं चाहता हूँ कि और तेज़ हमारी साइकिल बढ़े कि हम जल्द से जल्द टेन के तक पहुँच जाएँ। तो बस गाइस मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में। Till then thank you for watching this video.